Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त शिव। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Peter Berger और Thomas Luckmann का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जो कॉन्सेप्ट है सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी। हमारे सोसाइटी में रियलिटी किस तरीके से कंस्ट्रक्ट की जाती है, सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा किस तरीके से हमारा रियलिटी को शेप किया जाता है, हम कौन सी चीज़ को रियल मानते हैं, इसको किस तरीके से तैयार की जाती है, कंस्ट्रक्ट की जाती है, इसके बारे में आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। The social construction of reality ये एक बुक है जो Peter Berger और Thomas Luckmann ने मिलकर लिखी थी और ये हमारी सोशियोलॉजी में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम सोसाइटी को किस तरीके से देखते हैं, यहाँ पर कौन सी चीज़ को रियल मानते हैं, रियलिटी किस तरीके से कंस्ट्रक्ट होती है, ये सारे चीज़ों के बारे में उन्होंने इस बुक में लिखी थी। बार्जर और लुकमैन ये दोनों एक्सीडेंटल सोशियोलॉजिस्ट थे। एक्सीडेंटल सोशियोलॉजिस्ट यानी कि ये लोग पहले सोशियोलॉजी में इंटरेस्टेड नहीं थे, ये सोशियोलॉजिस्ट नहीं बनना चाहते थे, लेकिन इनके सोशियोलॉजी में कंट्रीब्यूशन के वजह से, सोशियोलॉजी के सब्जेक्ट को, टॉपिक को समझने के कैपेसिटी की वजह से ये धीरे धीरे सोशियोलॉजिस्ट बनते गए। इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है वो है हमारा सोसाइटी में रियलिटी किस तरीके से तैयार होती है, यहाँ पर सोशल रियलिटी को किस तरीके से लोग तैयार करते हैं, सोशल सिस्टम तैयार करता है, इसको समझने के लिए उन्होंने काम किया था। इस वजह से वो धीरे धीरे सोशियोलॉजिस्ट बन गए थे। Peter Berger ने खुद बोला है कि वो एक एक्सीडेंटल सोशियोलॉजिस्ट है, यानी कि वो खुद सोशियोलॉजिस्ट नहीं बनना चाहते थे, लेकिन फिर भी वो एक सोशियोलॉजिस्ट बन गए। ये जो सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी ये टर्म को भी कॉइन किया था Peter Berger और Thomas Luckmann ने ही। उन्होंने अपने book the social construction of reality a treatise in the sociology of knowledge, इस बुक में ये सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बात की थी। ये बुक का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। ये बुक को पब्लिश की गई थी 1966 में। इसको यार के साथ आप लोगों को याद रखना होगा। जब भी बार्गर और लुकमैन के कॉन्सेप्ट के बारे में पूछा जाए तो ये बुक का नाम जरूर मेंशन कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है बार्गर और लुकमैन का। उन्होंने इसी बुक में किस तरीके से सोशल रियलिटी को कंस्ट्रक्ट की जाती है इसके बारे में उन्होंने डिस्कस की है। बार्जर और लुकमैन के हिसाब से हमारा सोसाइटी में जो सोशल सिस्टम है, यहाँ पर लोगों के इंटरेक्शन के द्वारा इस सिस्टम को क्रिएट किया गया है। यहाँ पर हमारा ओवर टाइम यानी कि टाइम टू टाइम चीज़ों को हमें सिखाया जाता है, टाइम टू टाइम चीज़ें शेप्ड होती जाती है और बाद में यही सारे चीज़ें सोसाइटी में जो भी चीज़ें हम सीखते हैं वो हमारे लिए सोशल रियलिटी बन जाता है।
और यही जो सोशल रियलिटी होती है, जो भी नॉलेज हमें मिलता है, इसके द्वारा ही हम समझ पाते हैं कि हमारा सोसाइटी में सोशल रोल्स क्या-क्या है, हमें कौन से रोल निभाना चाहिए, कौन सा चीज़ें सही है, कौन सा चीज़ें गलत है। ये सारे चीज़ें हमें इसी तरीके से सीखने को मिलती है। यानी कि सोसाइटी हमें सोशल रियलिटी के बारे में नॉलेज प्रोवाइड करती है, हमें सिखाती है। यानी कि हम शॉर्टकट में कह सकते हैं रियलिटी इज सोशली क्रिएटेड, यानी कि सोसाइटी के द्वारा ही हमारा रियलिटी तैयार की जाती है। हम लोगों के साथ इंटरेक्शन के द्वारा, उनके साथ मिलने के साथ-साथ उनके नॉलेज को शेयर करके हमारा रियलिटी क्रिएट होती है। अब इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। हमारे सोसाइटी में जो मादरहुड या फिर रोल ऑफ मादर का कॉन्सेप्ट है कि एक माँ को क्या-क्या काम करना चाहिए, उनका क्या रोल होगा, ये कहाँ से मिलता है? ये हमें जन्म से नहीं मिलता है, ये हमें पता चलता है टाइम टू टाइम। सोसाइटी हमें इस चीज़ को सिखाती है, सोसाइटी हमें बताती है कि एक माँ को ये सारे काम करने चाहिए, उनको बच्चों को केयर करना चाहिए, उनके लिए अच्छी तरीके से खाना बनाना चाहिए, उनको टेक केयर और उनके बेटर फ्यूचर के लिए उनको प्रिपेयर करना चाहिए। ये सारे जो रोल है ये एक माँ का होता है, लेकिन ये सिखाता कौन है? ये हमें सिखाता है सोसाइटी। और ये जो मदरहुड का कॉन्सेप्ट है कि माँ का रोल किस तरीके का हो, होगा, ये टाइम टू टाइम चेंज भी होता है। ये स्पेस टू स्पेस, यानी कि एक जगह का अलग होता है, दूसरे जगह का अलग भी हो सकता है, लेकिन फिर भी सोसाइटी हमें ये सारी चीज़ें सिखाती है। यहाँ पर और एक एग्जाम्पल है, उसके द्वारा आप लोग थोड़ा और बेहतर समझ सकोगे। हम सभी पेट्स के बारे में जानते हैं, यानी कि जो हम पालतू जानवर घर में रखते हैं, जैसे डॉग, यानी कि जो भी कुत्ता है, कुत्ते को हर कोई पालना पसंद करता है। अब इसी पेट डॉग को लेकर बहुत सारे अलग-अलग लोगों का कॉन्सेप्ट डिफरेंट हो सकते हैं। जैसे अगर कोई इन, अमीर इंसान हो तो वो शौक के लिए चीज़ों को पालता है, उसके ऊपर वो हज़ारों खर्चे करता है, 20 से 30 हज़ार तक एक पेट डॉग के पीछे खर्च हो जाते हैं। उसका खाना, उसके वैक्सीन, ये सारे चीज़ों के ऊपर इतना सारा खर्चा हो जाता है। लेकिन अब अगर यही कॉन्सेप्ट को आप अगर कोई गरीब इंसान के तरह से सोचो, उसके नज़र से देखो, तो आपको दिखेगा कि उसको खाने को ही नहीं मिलता है। अगर उसको कुत्ता पालना होगा तो वो कैसे पालेगा? जब वो किसी अमीर आदमी के इस तरीके का बिहेवियर देखता है तो उसे लगता है कि ये रैशनल बिहेवियर नहीं है, यानी कि ये बेहतर बिहेवियर नहीं है, जहां पर लोगों को खाना नहीं मिल रहा है, वो कुत्ते में इतना ज़्यादा किस तरीके से इन्वेस्ट कर सकता है। ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको सोसाइटी के द्वारा सिखाया जाता है। जो अमीर आदमी है वो अपने आसपास के जो लोग हैं उनके द्वारा, उनके साथ इंटरेक्शन के द्वारा वो सारे चीज़ें सीखता है जो उसको पेट डॉग रखने में मदद करता है और पेट डॉग रखना सही है ये एक रियलिटी बना देता है। और ऑपोजिट में जो गरीब है उसको दिन में खाने को ही नहीं मिलता है, उस वो अपने बच्चों को नहीं पाल सकता है, तो वो पेट डॉग कैसे रखेगा। इस तरीके से सेम चीज़ को लेकर अलग अलग इंसान के अलग व्यू होते हैं। यानी कि हमारा जो सोशल रियलिटी है वो हमारे सिचुएशन के अकॉर्डिंग क्रिएट होते हैं। हमें सोसाइटी से किस तरीके का नॉलेज मिलता है, हम किनके साथ रहते हैं, ये सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। Berger and luckmann ने दो तरीके का रियलिटी के बारे में बात की है कि हमारे सोसाइटी में हम दो तरीके का रियलिटी देखते हैं। एक होता है ऑब्जेक्टिव रियलिटी, दूसरा है सब्जेक्टिव रियलिटी। ऑब्जेक्टिव रियलिटी यानी कि हमारा नेचुरल वर्ल्ड, हमारा नेचुरल वर्ल्ड में जो भी चीज़ें हैं हर इंसान के लिए सेम होता है, वो गरीब हो या फिर अमीर हो, वो कंट्री के किसी भी हिस्से में हो, उनके लिए चीज़ें सेम होती है। इस तरीके का रियलिटी को हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव रियलिटी। जैसे सूरज, चंदा, फिर स्टार्स, ओशन, ये सारे चीज़ें रियल में हैं और ये हर इंसान के लिए सेम होते हैं। इसी को कहा जाता है ऑब्जेक्टिव रियलिटी, जहां पर हर कोई इसी चीज़ को एक ही तरीके से देखता है, इसका कोई दूसरा एक्सप्लेनेशन नहीं है। और ये जो ऑब्जेक्टिव रियलिटी है ये हर किसी के लिए एक ही जैसा प्रेजेंट करता है और ये नॉर्मली चेंज नहीं होते हैं, ये बदलते नहीं हैं। अब दूसरे तरीके का जो रियलिटी है वो होता है सब्जेक्टिव रियलिटी। सब्जेक्टिव रियलिटी यानी कि सोशली कंस्ट्रक्टेड रियलिटी, जो हमारे सोसाइटी के द्वारा हमारे हमें सिखाया जाता है। ये एक पर्टिकुलर सब्जेक्टिव ओपिनियन होता है, ये रियलिटी को क्रिएट किया जाता है। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हैं कि हमारा जॉब का टाइटल, एक जो भी इंसान है उसका जो भी जॉब होगा उसका कुछ टाइटल होगा और इसके ज़रिए उसका कुछ रोल और स्टेटस डिफाइन किए जाएंगे सोसाइटी में। जैसे एक टीचर, उसको हम देखते हैं कि उसका रोल होगा कि वो बाकी लोगों को पढ़ाएगा, साथ ही साथ उसका एक बेहतर स्टेटस हम सोसाइटी में देखते हैं कि वो एक अच्छा काम करता है और उसे उसी के हिसाब से एक टीचर के जैसा ही बिहेव करना चाहिए। उसे किसी जगह पर जाकर मारामारी नहीं करना चाहिए, उसको हमेशा कूल रहना चाहिए और लोगों को मोटिवेट करना चाहिए। इस तरीके का रोल हम एक टीचर को लेकर समझते हैं। इसी तरीके से हर इंसान का एक अलग जॉब टाइटल होता है जिसके साथ उसका कुछ रोल और स्टेटस जुड़ा हुआ होता है। ये सारे चीज़ें हमें सोसाइटी के साथ जब हम रहते हैं तब हमें समझ में आता है। ये तभी रियल बनते हैं, तभी इंटरनलाइज्ड किए जाते हैं जब हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करता है, और यही सोशली डिफाइंड चीज़ें होती है। अब एक ही चीज़ को अलग-अलग लोग अलग तरीके से देख सकते हैं। जैसे कोई गरीब होगा तो उसके लिए टीचर का जॉब बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही रेस्पेक्टेबल जॉब है, जो उसे मिल गई तो वो बहुत खुश हो जाएगा। लेकिन अगर यही चीज़ एक आईपीएस ऑफिसर के बेटे हो या फिर कोई बड़ा बिजनेसमैन का बेटा हो, तब उसके लिए ये बहुत ही छोटा एक जॉब होगा। यानी कि यहाँ पर रियलिटी सब्जेक्टिव होती है, हर इंसान के लिए सेम नहीं होती है। और साथ ही साथ ये सब्जेक्टिव रियलिटी हमारे जॉब और हमारे पोजीशन के साथ भी जुड़ा हुआ होता है। बार्गर और लुकमैन ने इसी चीज़ के ऊपर काम किया था। उन्होंने सब्जेक्टिव रियलिटी के ऊपर काम किया था कि किस तरीके से हमारा सब्जेक्टिव रियलिटी को कॉन्स्ट्रक्ट किया जाता है, सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा किस तरीके से हमारा रियलिटी को शेप किया जाता है। हमें जन्म से ही चीज़ें सिखाई जाती है, तब जाकर वो हमारे लिए रियल बनता है। उनका एक फेमस कोटेशन है, people are born people are not born members of society, they are made members of society. यानी कि जो लोग हैं वो जन्म से सोसाइटी का हिस्सा नहीं होते हैं, बल्कि उनको सोसाइटी का हिस्सा बनाया जाता है, उनको तैयार किया जाता है। इस वजह से आप लोग देखोगे कि जो इंसान जिस सोसाइटी में जन्म लेता है उसी के तौर तरीके के हिसाब से चलता है, उन्हीं को पैटर्न को फॉलो करके चलता है। अगर कोई इंसान हिंदू रिलीजन में जन्म हुआ तो उनके तौर तरीके फॉलो करेगा, जो मुस्लिम में जन्म हुआ है वो उनके तौर तरीके, फिर क्रिश्चियन में अलग तरीके का तौर तरीके। इस तरीके से अपने सोसाइटी में वो किस सोसाइटी में जन्म हुआ है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो किस तरीके का बिहेव करेगा, उसका सब्जेक्टिव रियलिटी किस तरीके का होगा। और इसी सब्जेक्टिव रियलिटी के ऊपर ही बार्गर और लुकमैन ने फोकस किया था कि किस तरीके से हमारे सोसाइटी में सारे चीजें रियलिटी हमारा क्रिएट किया जाता है। अभी तक हमने सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी के बारे में बहुत कुछ समझा है, लेकिन ये social construction of reality exactly है क्या? Social construction of reality refers to the theory that the way we present ourselves to other people is shaped partly by our interaction with others as well as by our life experience. Social construction of reality एक ऐसा थ्योरी है जहां पर हम किस तरीके से, कोई भी इंसान किस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करेगा वो शेप किया जाता है लोगों के इंटरेक्शन के द्वारा। वो दूसरों के साथ किस तरीके से इंटरेक्ट करेगा, उनका वो किसके साथ इंटरेक्शन कर रहा है, ये सारे चीज़ों के द्वारा उसका रियलिटी शेप्ड होता है। यहाँ पर उसका लाइफ एक्सपीरियंस जो है वो भी डिसाइड करता है कि उसका रियलिटी किस तरीके से होगा। यानी कि सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी एक ऐसा थ्योरी है जहां पर बताया जाता है कि लोगों के इंटरेक्शन के वजह से ही लोगों का रियलिटी तैयार होता है, उनके लाइफ एक्सपीरियंस डिसाइड करते हैं कि उनका <clears throat> माइंडसेट क्या होगा, उनका रियलिटी क्या होगा। अब ये जो सोशल रियलिटी है इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है लोगों के द्वारा। यहाँ पर जब कोई एक सोसाइटी में लोग रहते हैं तो उनका सोशल रियलिटी क्रिएट होता है। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके द्वारा हमारे सोसाइटी में सोशल रियलिटी को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, सोशलाइजेशन एंड एजुकेशन। सोशलाइजेशन के द्वारा आपको छोटे जब होते हैं कोई बच्चा, धीरे धीरे उसको माता पिता सिखाते हैं, उनको बाकी आस पड़ोसी लोग सिखाते हैं, उनके सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा उसको समझाया जाता है कि सोसाइटी में कौन सा चीज़ रियल है, कौन सा चीज़ सही है। फिर एजुकेशन सिस्टम में जाकर भी उसको समझाया जाता है कि उसका रियलिटी किस तरीके का होगा। ये सारे चीज़ें सोशलाइजेशन और एजुकेशन के द्वारा सोसाइटी के तौर तरीके को सिखाया जाता है, सोशल रियलिटी को कॉन्स्ट्रक्ट किया जाता है। और ये जो रियलिटी है इसको फर्दर पारपेचुएट भी किया जाता है, यानी कि उसके अंदर एक ऐसा सेंस किया जा दिया जाता है कि यही चीज़ रियल है और इसको उसे बचाए रखना होगा, उसी चीज़ को उसको फॉलो करना होगा। इस तरीके का एक सेंस भी उसके अंदर में क्रिएट किया जाता है, एक ऐसा रेस्पॉन्सिबल सेंस तैयार किया जाता है कि वो उसी चीज़ को रियलिटी मानकर आगे बढ़ बढ़ता है। इस वजह से हम देखते हैं कि कोई भी इंसान जिस सोसाइटी में बड़ा होता है उसका इम्पैक्ट उसका लाइफ लॉन्ग चलता है, वो उसी तौर तरीके से चलने की कोशिश करते हैं। हम जैसे इंडियंस हैं वो लोग समझते हैं कि हमारा कल्चर को हमें सही तरीके से रखना होगा, हमें हर किसी को रेस्पेक्ट प्रोवाइड करना होगा। इसी तरीके से अगर कोई इंडियन अमेरिका में भी रहा तो भी वो इंडियन कल्चर को ही फॉलो करेगा। वो जॉब के सिलसिले में अगर वो वहाँ पर गया है फिर भी उसका कल्चर नहीं छूटते हैं उससे, यानी कि उसका सोशल रियलिटी पहले से ही कॉन्स्ट्रक्ट हो चुकी है और वो धीरे धीरे उसी चीज़ को पारपेचुएट करेगा, उसी चीज़ को बचाए रखने के लिए कोशिश करेगा और उसमें एक सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी इस चीज़ को लेकर। बर्जर और लुकमैन ने सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी के थ्री स्टेजेस के बारे में बात की थी कि तीन स्टेजेस में लोगों का रियलिटी कंस्ट्रक्ट होती है।
Externalization, Objectification और इंटरनलाइजेशन, ये तीन स्टेप के द्वारा सोशल रियलिटी को कंस्ट्रक्ट किया जाता है। Externalization, जहां पर एक्सटर्नल चीजों को देखा जाता है, कोई भी चीज को लोगों के द्वारा समझा जाता है कि कोई भी चीज को आइडेंटिफाई किया जाता है। इस Externalization प्रोसेस के द्वारा सोसाइटी को एक ह्यूमन प्रोडक्ट बनाया जाता है, यानी कि ह्यूमन ही सोसाइटी को तैयार करते हैं। फिर होता है Objectification. इसी जब प्रोडक्ट को, जो भी चीज़ें इंसान ने बनाई है या फिर इंसान ने ऑब्जर्व की है, वो सारे चीज़ों को जब मार्क किया जाएगा और इसको एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी में बदला जाएगा, तब इसको कहा जाएगा Objectification या फिर ऑब्जेक्टिवेशन। Objectification में एक्सटर्नलाइज्ड चीज़ों को रियलिटी बनाया जाता है, उसको एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी की तरह ट्रीट किया जाता है। इस फेज में सोसाइटी को एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी के जैसे ट्रीट किया जाता है। फिर आता है जो लास्ट स्टेज, वो है Internalization. ये जो चीजें हैं इसको इंटरनलाइज किया जाता है। ये सो, यहाँ पर सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा इसी चीज को लोगों में बार बार सिखाया जाता है, तब ये होता है Internalization. यहाँ पर इंसान खुद सोशल प्रोडक्ट बन जाता है, यानी कि सोसाइटी उसको क्रिएट करने लगती है। Externalization में पहले इंसान अपने आसपास के प्रोडक्ट को देखता है, सोसाइटी को वो खुद क्रिएट करता है। फिर ऑब्जेक्टिवेशन में उसी चीज को रियलिटी की तरह ट्रीट किया जाता है कि ये एक रियल चीज बन जाती है। फिर आखिरी स्टेज में Internalization होता है, जहां पर इंसान खुद को एक सोशल प्रोडक्ट की तरह ट्रीट करना लगता है। अब इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा हम समझते हैं। हम सभी इंडियन हिंदू कास्ट सिस्टम के बारे में जानते हैं, जहां पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इस तरीके का कैटेगरी है। और ये जो कैटेगरी है ये पहले से नहीं था, पहली बार किसी ना किसी इंसान ने इस चीज को एक्सटर्नलाइज किया है, यानी कि किसी ने इस चीज की जरूरत समझी है, किसी ने इसके बारे में पहली बार बात की थी, तब वो होता था Externalization का फेज। फिर धीरे धीरे होता है Objectification. फिर उसके साथ साथ वो इंसान बाकी लोगों को भी इस कास्ट सिस्टम के बारे में बताता है कि किस तरीके से हम इंसानों को अलग अलग हिस्सों में बांट सकते हैं। इस तरीके से लोगों लोग भी इसको जानने लगे, इसको महसूस करने लगे। यहाँ पर होता है Objectification, यानी कि जो इंसान इसको क्रिएट किया है वो तो मर जाता है, लेकिन वो चीज बाकी लोगों तक पहुंच जाती है, तब इस फेज में होता है Objectification. ये जो कास्ट सिस्टम है इसको एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी बनाया दे बनाया जाता है। फिर होता है Internalization. Internalization प्रोसेस में सोशलाइजेशन और एजुकेशन के द्वारा, यानी कि जो कास्ट सिस्टम है इसको बाकी लोग इसको बार बार रिपीट करते रहते हैं। इसको सोशलाइजेशन के द्वारा हर बच्चे को सिखाया जाता है, हर इंसान को सिखाया जाता है। इस तरीके से हमारा कास्ट सिस्टम जो है वो इंसानों के बीच में चला आता है, लोग इसको फॉलो करने लगते हैं। तब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो इंसान है वो खुद एक सोशल प्रोडक्ट बन जाता है। जब जन्म होता है तभी उससे उसके ऊपर कोई लेबल लगा दिया जाता है कि वो ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है, इस तरीके का लेबल उसको दे दिया जाता है, यानी कि उसको एक सोशल प्रोडक्ट के तरह ट्रीट किया जाता है। इस तरीके से ये तीन स्टेप के द्वारा हम हमारा सोसाइटी में सोशल रियलिटी को क्रिएट किया जाता है, कॉन्स्ट्रक्ट किया जाता है। यहाँ पर आप लोगों को Externalization, Objectification और इंटरनलाइजेशन के बारे में थोड़ा आइडिया हो गया होगा, और एग्जाम्पल को अगर आप याद रखोगे तो आपको ये चीज़ें ज़्यादा दिनों तक याद रहेगी। कास्ट सिस्टम का याद रखना, जहाँ पर कास्ट सिस्टम किस तरीके से क्रिएट हुआ है और लोग अब किस तरीके से उसका एक हिस्सा है। अब यहाँ पर जब हम Externalization की बात करते हैं, Externalization में सिर्फ सोशल रियलिटी को एक्सटर्नलाइज किया जाता है। यहाँ पर देखा जाता है कि हमारे आसपास क्या है, लोग इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करते हैं, उनके आसपास रियलिटी को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर कुछ नॉलेज लोग इकट्ठा करते हैं Externalization के फेज में, जहाँ पर लोग लोगों को लेबल देते हैं या फिर लोगों को आइडेंटिफाई करते हैं। फिर उसी चीज़ को Objectification किया जाता है, जब कोई भी इंसान जिसने इस चीज को क्रिएट किया है वो मर भी जाए फिर भी उसके इंडिपेंडेंटली, यानी कि वो इंसान मर जाने के बाद भी उस चीज को रियलिटी की तरह ट्रीट किया जाता है। लोगों तक जब इस चीज को पहुंचाई जाती है तब ये फेज होता है Objectification. और फिर आता है Internalization, जहां पर पहले Externalization के प्रोसेस होता है, उसके बाद Objectification होता है, फिर होता है Internalization। Internalization यानी कि सोशल इंटरेक्शन प्रोसेस में इसको डे टू डे यूज करना। यहाँ पर सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा इसी चीज को जब एक्सटर्नलाइजेशन ऑब्जेक्टिवेशन के बाद जब इसको सोसाइटी में इंक्लूड किया जाता है, सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा लोगों के कॉन्शियस ब्रेन में इंक्लूड किया जाता है, सोशल इंटरेक्शन के फेज में इसको रखा जाता है, तब इसको कहा जाता है Internalization. यानी कि लोगों के अंदर जब ये चीज इंटरनलाइज हो जाती है तब ये एक रियलिटी बन जाती है। ये तीन स्टेप के द्वारा सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी बनती है। आशा करता हूं यहाँ पर सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी का जो कॉन्सेप्ट है ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर पहले हम देखते हैं बर्गर और लुकमैन कौन है, इन्होंने ही सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी के बारे में बात की है, वो बुक भी उन्होंने ही लिखी है। फिर वो लोग दो तरीके का रियलिटी की बात करते हैं, एक है ऑब्जेक्टिव रियलिटी, दूसरा है Subjective reality. Objective reality वो रियलिटी है जो हर कोई इक्वली ही उस चीज़ को ट्रीट करता है, जैसे हमारा सूरज, चंदा, ये सारी चीज़ें को हर कोई एक ही जैसा ट्रीट करता है। फिर हम देखते हैं सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी, जहां पर तीन स्टेजेस के द्वारा रियलिटी को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, Externalization, Objectification और Internalization. Externalization जैसे एग्जाम्पल में हमने देखा है कि कास्ट सिस्टम के द्वारा पहले Externalization किया जाता है, यानी कि कास्ट सिस्टम के बारे में कोई एक इंसान बात करता है। फिर Objectification फेज में कोई भी वो इंसान मर गया जिसने पहली बार इसके बारे में बात की है, लेकिन फिर भी लोगों ने इसको बचाए रखा, तब ये एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी की तरह बन जाता है। फिर होता है Internalization फेज, जहां पर इस चीज को बार बार रिपीट किया जाता है। सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा लोगों को इस कास्ट सिस्टम के बारे में सिखाया जाता है। इस तरीके से ये तीन प्रोसेस के द्वारा हमारे हमारी सोसाइटी में रियलिटी को कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो आज का क्लास यहाँ तक ही। अगर क्लास अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से ही मुझे पता लगता है कि क्लासेस किस तरीके से हो रही है। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको सोशियोलॉजी रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट है, आप अपने पसंद के हिसाब से प्लेलिस्ट चूज करके स्टडी कर सकते हो, आपको चीज़ें ढूंढने में आसानी होगी। ये जो वीडियो है इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग is caring. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।